Hello guys, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel travel to explore में। और इस वक्त मैं पहुंच चुका हूं एक ऐसी जगह जो कि फेमस है यहाँ के बीचेस के लिए, नाइट लाइफ के लिए और यहाँ की water sport activities and waterfalls के लिए। मैं हूँ इस वक्त गोवा की अंजुना बीच पे। तो अगर आप अपना कोई भी वाटर स्पोर्ट एक्टिविटीज़ प्लान कर रहे हैं तो आपको अंजुना बीच पे आना होगा, क्योंकि सबसे अच्छी वाटर स्पोर्ट एक्टिविटीज़ यहीं पे होती है। आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि बहुत लोग parasailing, jet ski, boat ride, ये सारी एक्टिविटीज़ कर रहे हैं। तो अगर आपको भी करना हो और काफ़ी चीपर रेट में, तो ईजिली यहाँ पे अवेलेबल होता है। बहुत सारे यहाँ पे वेंडर होते हैं जिनके थ्रू आप काफ़ी कम में पैकेज का कॉम्बो बुक कर सकते हैं। इस वीडियो में बताने वाला हूँ कि कैसे आप भी गोवा का प्लान कर सकते हैं, कौन कौन से प्लेसेस हैं यहाँ पे जो आप विजिट कर सकते हैं और टोटल आपका कितना एक्सपेंस आएगा।
Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing
Hello दोस्तों, मैं इस वक्त पहुंच चुका हूं दिल्ली के इंदिरा गांधी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे। और गोवा जाने के लिए मेनली दो ऑप्शन होते हैं, by train and by flight. अगर आप बाई ट्रेन प्लान कर रहे हैं then दो मेन रेलवे स्टेशन है, Madgaon and Thivim railway station, जिसका किराया लगभग दो हज़ार रुपये थर्ड ए सी का पड़ता है दिल्ली से। इसके अलावा आप फ़्लाइट से भी प्लान कर सकते हैं, जिसमें दो मेन इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैं गोवा में, Dabolim international airport and Mopa international airport, जिसका किराया लगभग बारह हज़ार रुपये पर पर्सन राउंड ट्रिप का पड़ता है। गोवा एयरपोर्ट पहुंचने के बाद अपने होटल जाने के लिए हमने एयरपोर्ट से ही टैक्सी बुक किया, जिसका किराया हमें लगभग बारह सौ रुपये पड़ा। और जो हमारा ड्राइवर था वो काफ़ी एक्सपीरियंस ड्राइवर था और उस ड्राइवर ने हमें गोवा की सारी इन्फॉर्मेशन दी, इवन ये तक बताया कि किस किस तरह के स्कैम होते हैं गोवा में और उनसे कैसे बचा जा सकता है। तो इस वीडियो में मैं आपको सारी चीज़ें एक्सप्लेन करूँगा बहुत ही प्रॉपर वे में, तो इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। मेरी वीडियो अगर आपको इन्फॉर्मेटिव लगती है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी दबाना ना भूलें, क्योंकि इससे आपको मेरी आने वाली हर एक वीडियो सबसे पहले आपके पास पहुंचेगी।
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow The sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and
तो इस वक्त मैं पहुंच चुका हूं गोवा के सबसे फेमस बीच बागा बीच पे, और आप हमारे पीछे देख सकते हैं कितना अच्छा क्राउड है यहाँ पे। और अंजुना बीच के अलावा आप यहाँ बागा बीच पे भी वाटर स्पोर्ट एक्टिविटीज़ कर सकते हैं। यहाँ पे भी सारी वाटर स्पोर्ट एक्टिविटीज़ अवेलेबल हैं।
तो दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको बताना चाहूँगा, गोवा एक ऐसी डेस्टिनेशन है जो हर एक सेगमेंट के टूरिस्ट को अट्रैक्ट करती है। चाहे आप अपने हनीमून के लिए प्लान कर रहे हैं, अपने फैमिली के साथ ट्रिप प्लान कर रहे हैं या फिर दोस्तों के साथ प्लान कर रहे हैं चिल आउट करने के लिए, तो गोवा एक ऐसी डेस्टिनेशन है ओवरऑल आप कह सकते हैं कि जहाँ पे हर एक सेगमेंट के लोगों के लिए कुछ ना कुछ है।
love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go.
तो अंजुना बीच और बागा बीच कवर करने के बाद अभी मैं आ चुका हूँ कैलंगेट बीच पे, और ये टाइम हो रहा है सनसेट का। तो इस टाइम पे अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे भी कितना ज़्यादा क्राउड है। और अभी तक मुझे लग रहा था कि बागा बीच पे बहुत ज़्यादा क्राउड होगा, बट उससे ज़्यादा यहाँ आने के बाद पता चला कि यहाँ पे उससे ज़्यादा ही क्राउड आ रहा है। हेलो, ये देखिए, ये हमारे कुछ टूरिस्ट हैं जो घूमना है। भैया कैसा है आपका एक्सपीरियंस गोवा का?
बहुत अच्छा है। बहुत अच्छा है।
You are from Karnataka, so how is your experience here?
Yeah, good.
Yeah yeah great, yeah.
All the best.
So अभी जो लोग भी हमारे यहाँ आए आए हुए हैं वो सभी लोग यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं। तो आप भी देख सकते हैं यहाँ पे सारी चीज़ें कितना अच्छा है, वाटर स्पोर्ट एक्टिविटीज़ है और सारी चीज़ें हो रही हैं।
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
Hello दोस्तों, शाम होते ही हम निकल पड़े टीटोज़ लेन के लिए, जो कि फेमस है यहाँ की late night night life party and club के लिए। और इसके अलावा मैं आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताने वाला हूँ कि गोवा में किस तरह का स्कैम होता है और कैसे आप बच सकते हैं। तो बेसिकली होता क्या है कि जैसे इवनिंग के टाइम पे आप बाइक से या स्कूटी से जा रहे होते हैं, आपके पीछे से पहले ही दो तीन लोग लग जाते हैं स्कूटी से और आपके पास आके बोलते हैं कि यहाँ पे बहुत ही अच्छा क्लब है, आप वहाँ पे जा सकते हैं और वहाँ पे काफ़ी इंजॉय कर सकते हैं, चार्जेस बिल्कुल कम है और आप अपने अकॉर्डिंग, अगर आपको नहीं समझ में आएगा तो बिल्कुल आप वहाँ से वापस आ जाइए, राइट। और जैसे ही आप उनकी बातों में आते हैं उसके बाद वो बीस से पच्चीस बाउंसर वहाँ खड़े हो जाते हैं क्लब के अंदर और आपका पूरा अकाउंट खाली करा सकते हैं।
तो मैं ये चीज़ बताना चाहूँगा कि जो यहाँ का मेन क्लब है वो टिटोज़ लेन पे क्लब्स हैं, वो सारे सेफ़ हैं। और यहाँ पे जो सबसे बेस्ट क्लब है वो है टिटोज़ क्लब।
Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the
तो ये है गोवा का सबसे फेमस टिटोज़ लेन, जहाँ पे मोर देन हंड्रेड क्लब हैं। और यहाँ के क्लब जो होते हैं वो सारे सेफ़ एंड सिक्योर होते हैं। यहाँ पे entry fees generally five hundred, thousand rupees, twelve hundred up to two thousand and two thousand five hundred तक है। सो, सबसे बेस्ट क्लब जो यहाँ का है, मैंने पहले भी बताया, वो है टिटोज़ क्लब। तो वहाँ के एंट्री चार्जेस थोड़े हाई होते हैं, बट वहाँ पे क्राउड काफ़ी अच्छा होता है। तो अगर आप कंफ्यूज हो रहे हो कि कौन सा क्लब होगा बेस्ट यहाँ पे, तो मैं रिकमेंड करूँगा टिटोज़ क्लब, जो कि सबसे यहाँ का फेमस क्लब है और यहाँ पे क्राउड काफ़ी अच्छी होती है।
left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
तो दोस्तों जो टिटोज़ लेन है वो जस्ट बागा बीच के एकदम साथ में ही है। तो टिटोज़ लेन के साथ साथ आप बागा बीच पे भी आ सकते हैं इवनिंग के टाइम पे। और इवनिंग के टाइम पे स्पेशली यहाँ का माहौल ही एकदम अलग होता है और यहाँ पे अपने दोस्तों के साथ बैठ के एंजॉय कर सकते हैं और यहाँ के फूड और स्नैक्स एंड ड्रिंक्स एंजॉय कर सकते हैं। और दोस्तों बहुत सारे रेस्टोरेंट ट्राई करने के बाद हम पहुँच गए ग्रेटर पंजाब रेस्टोरेंट पे, जहाँ पे वेज एंड नॉन वेज दोनों ऑप्शंस अवेलेबल है। और ये रेस्टोरेंट बहुत ही अच्छा रेस्टोरेंट है, यहाँ की फूड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, प्राइस भी काफ़ी रिजनेबल है और स्पेशली यहाँ पे बहुत ही अच्छा हाइजीन मेंटेन करते हैं। और ये रेस्टोरेंट जो है वो टिटोज़ लेन के एकदम पास में ही है और जिसका लोकेशन भी मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, तो आप इजीली वहाँ पहुँच सकते हैं।
Day two हमारा स्टार्ट होता है बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट के साथ और ब्रेकफास्ट करने के बाद हम निकल पड़े doodhsagar water fall के लिए, जो कि यहाँ का सबसे फेमस वाटरफॉल है।
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands.
Doodhsagar waterfall जाने के लिए जो रास्ता है वो बहुत ही खूबसूरत है। इवन आप यकीन नहीं करेंगे कि आप गोवा में हैं, क्योंकि गोवा मेनली जाना जाता है बीचेस के लिए, नाइट लाइफ के लिए, लेकिन बीचेस और नाइट लाइफ के अलावा भी बहुत कुछ है यहाँ पे गोवा में एक्सप्लोर करने के लिए। तो आप देख सकते हैं कितना अच्छा व्यू है, दिल करता है कि ये रास्ता ख़त्म ही ना हो।
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
अपनी गाड़ी पार्क करने के बाद हम पहुँच गए टिकट काउंटर पे, जहाँ से doodhsagar water fall के लिए टिकट मिलता है। और यहाँ से आपको सेपरेट कैब होती है जो लेके जाती है और टिकट का कॉस्ट होता है वो होता है approx six hundred rupees per person और फिफ्टी रुपीज़ लाइफ जैकेट का चार्ज होता है।
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
दोस्तों, doodhsagar water fall जाने का जो रास्ता है वो बहुत ही एडवेंचरस रास्ता है और काफ़ी मज़ा आएगा आपको इस रूट पे। आपको लगेगा कि किसी ऑफ बीट डेस्टिनेशन पे जा रहे हैं।
तो गाइज़ यहाँ पे टैक्सी आपको ड्रॉप कर देती है और इसके बाद से हमें थोड़ा सा ट्रैक करके नीचे की तरफ जाना होता है। और अभी मैं आपको दिखाता हूँ आगे बीच में रास्ते में भी हमें दो तीन बार क्रॉस करना पड़ा रिवर को। और इसके बाद से ऑलमोस्ट दस मिनट का ट्रैकिंग का है ऑप्शन, जहाँ से ट्रैक करते हुए हम लोग निकलेंगे।
I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
तो गाइस अभी फाइनली हम पहुंच चुके हैं doodhsagar waterfall और आप देख सकते हैं कितना बड़ा वाटरफॉल है। और मैंने भी बहुत सारे वाटरफॉल देखे हैं लेकिन इससे बड़ा आज तक नहीं देखा था। ये गोवा का सबसे खूबसूरत पार्ट है आप कह सकते हैं। और इसकी हाइट देख सकते हैं, लगभग दो सौ फीट से भी ज़्यादा की हाइट से पानी आ रहा है।
Shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
तो गाइज़ मैं पहुंच चुका हूं इस वक्त पंजिम में और आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये है यहाँ का सबसे फेमस चर्च। और स्पेशली अगर आप बागा बीच कलंगेट एरिया में रुके हैं तो वहाँ से ऑलमोस्ट ये पंद्रह किलोमीटर के डिस्टेंस पे है। तो स्पेशली आप अपना इवनिंग प्लान कर सकते हैं पंजिम आने के लिए, जहाँ पे आप यहाँ की साइट सीन कर सकते हैं। और इसके साथ साथ इसके जस्ट फ्रंट साइड में कसिनोज़ वगैरह भी हैं, तो अगर वहाँ पे भी कसिनो जाना हो आपको तो वहाँ पे जा सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं।
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
की गलियों में जहाँ पे इस स्ट्रीट में आप देख सकते हैं सारे घर अलग अलग रंगों के बने हुए हैं और ये बेसिकली old goa के नाम से जाना जाता है। और ये चर्च से लगभग जस्ट दो सौ मीटर की दूरी पे है। अगर आप फोटोग्राफी के शौकीन हैं तो यहाँ पे आ सकते हैं, एज ए कपल हैं तो आ सकते हैं और यहाँ पे बहुत ही अच्छे अच्छे फ़ोटोज़ वगैरह क्लिक करा सकते हैं।
तो दोस्तों मैंने जो अपना होटल बुक किया हुआ है वो है रिजेंट लगूना। ये आपका बागा बीच के जस्ट तीन से चार किलोमीटर से दूर पड़ता है। और आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये है होटल, और ये hotel basically four star hotel है। और इसका मैं अभी आपको रूम दिखाता हूँ कैसा दिखता है हमारा room.
Hold me close till I get up.